लेटेस्ट खबरों की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए सब्सक्राइब करें gazab samachar हिंदी यूट्यूब चैनल और दबाएं बेल आइकन।
नमस्कार, आप देख रहे gazab samachar. लाजपत नगर स्थित अमर कॉलोनी कपड़ा मार्केट में दिल्ली की अब तक की सबसे बड़ी सीलिंग की कार्रवाई की गई है। यहां करीब 700 में से साढ़े पांच सौ से ज्यादा दुकानों को सील कर दिया गया है और जो दुकानें बची हैं उन पर भी सीलिंग की तलवार लटक रही है। वहीं व्यापारियों से मिलने पहुंचे दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को कारोबारियों के गुस्से का सामना करना पड़ा। ऐसा पहली बार हुआ जब दिल्ली का एक बाजार पूरी तरह से सील कर दिया गया हो। सीलिंग के दौरान दुकानदारों और पुलिस बल के बीच जबरदस्त झड़प हुई। दुकानदारों और कामगारों के विरोध को देखते हुए पुलिस बल का प्रयोग करना पड़ा, जिसमें कई दुकानदारों को गंभीर चोटें भी आई। इस झड़प में महिलाओं को भी पीटा गया, जिससे व्यापारियों का गुस्सा और भी बढ़ गया। आक्रोशित व्यापारियों को शांत करने के लिए अब राजनीतिक पार्टियों ने एक दूसरे के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। झड़प के दूसरे दिन दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल दुकानदारों से मिलने अमर कॉलोनी मार्केट पहुंचे, जहां उन्हें उनके गुस्से का सामना करना पड़ा। व्यापारियों को मुख्यमंत्री के आश्वासन काफी नहीं लगे और उन्होंने अपनी दुकानों को जल्द खुलवाने की मांग की। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने प्रधानमंत्री को पत्र लिखने की बात कही और साथ ही में यह कहा कि अगर सीलिंग नहीं रुकी तो वह 31 मार्च से खुद धरने पर बैठ जाएंगे। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें एवं इसी प्रकार की अन्य जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।